ऐसा मंदिर जहां सरस्वती मा का सियाही से अभिशेक उज्जेन में 300 साल पुराना मंदिर बसंत पंचमी पर स्टुडेंट समांगते हैं मननत नमस्कार आप देख रहे हैं दखबरदार नियूस तो चलिए रुक करते हैं आज की प्रमुक और बड़ी खबर पर आज बसंत पंचमी है देश में ग्यान की देवी मा सरस्वती का पूजा अर्चन और अनुस्ठान किया जा रहा है आपको मदरपदेश में ऐसे मंदिर के बारे में बताते हैं जहां बसंत पंचमी पर मा शार्दे का सियाही से अभिशेक किया जाता है उन्हें मेंगे पैन भी चड़ाते हैं स्टूडेंट यहां अच्छी भविशे के लिए मन्नत मांगते हैं यह मंदिर उज्जैन में चौरासिया समाज की धर्मशाला के पास विजासन माता मंदिर के सामने छोटी सी गली में है इन्हें नील वर्णी देवी के नाम से भी जाना जाता है जोतिशियों के मताबिक इस बार गुप्त नवरातर और रितुकाल में परिवर्तन का चक्र विगमान होता है बसंत पंच्वी के दिन शुब्योग रहेगा तीस साल पुराने मंदिर में माता सरस्वती की मूर्ती पंडित अनिल मोधी ने बताया है कि मंदिर तीस साल पुराना मुगल काली है मंदिर में सरस्वती मा की पाशान की काली मूर्ती है जीवन में सफल होने की कामना लेकर विद्यारती यहां सियाई और कलम चड़ाते हैं कई बच्चे यहां पैन और कौपी का पूजन भी करते हैं खासतोर पर यह परिक्षा के दिनों में यहां स्टुडेंट का ताता लगा रहता है सियाई कलम के साथ विद्यारती पीले फूल भी चड़ाते हैं मानेता है कि बसंत पंचमी पर यहां सियाई और पैन चड़ाने से बच्चों का भविश्य उज्वल होता है बसंत पंचमी पर पर सुबा से ही बच्चों के साथ पुरुश महिलाई की भी रजटना शिरू हो जाती है सियाई के कारण मंदिर नीले नीले रंग का हो जाता है कैसे शिरू हुई परंपरा इसका उलेख नहीं मंदिर के पुजारी अजत्रिवेदी ने बताते हैं कि यह परंपरा कैसे शुरू हुई है तो ठीक से नहीं पता है पिछले 50 साल से इस परंपरा का निर्वाहने किया जा रहा है परिक्षा में पास होने के बाद भी बच्चे सियाही चड़ाते आए हैं खास बात यह है कि इस दिन के लिए दुकानदार सियाही भी बंगवा कर रखते हैं देवी बागबत में भी कहा गया नील वर्णी मंदिर के पुजारी अजत्रिवेदी का कहना है कि शास्त्रों में कहीं कहीं मासरस्वती को नील वर्णी कहा गया है खबरों में अब तक के लिए बस इतना ही फिर होगी आपसे मुलाकात ऐसे किसी बड़ी और खास कबर के साथ तब तक के लिए नमस्कार हो देखते रहिए दाखाबरदार नियूज अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें अपने सपनों का घर बना रहे हैं एपी कंस्ट्रक्शन सॉल्यूशन्स आपके लिए तैयार है मजबूत सिविल इंजीनियरिंग से लेकर आकरशक वास्तु कला और विशशग्य वास्तु परामर्ज तक आपके घर के पूरे सामान के साथ आपकी बाइक वाकार को सक्षित एवं जिम्मेदारी के साथ आपके घर तक पहुँचाता है तो आप देख इस बात की आज ही संपक करें डवलेट टू वन ट्रिबल जीरो सेवन वन सेवन